Assalamualaikum viewers, my name is rizwan cheema. Welcome back with another video. This video is about Capital Smart City Overseas Prime Block और Overseas Prime Block में जो सेक्टर एफ है उसके हवाले से है। सेक्टर एफ जो है वो सबसे ज़्यादा एलिवेटेड ब्लॉक है पूरे capital smart city में। जितने भी सेक्टर्स हैं, जितने भी ब्लॉक्स हैं, उनमें जो सबसे एलिवेटेड ब्लॉक है वो है सेक्टर एफ। और सेक्टर एफ में सबसे बड़ी कैटेगरी के प्लॉट्स अवेलेबल हैं। इसमें जो फर्स्ट कैटेगरी आती है that is four kanal, second category is two kanal and third category is one kanal plot. Even though जो कंपनी के चेयरमैन हैं जाहिद रफ़ीक साहब, उनका जो ज़ाती होम ऑफिस है वो यहाँ पे उसकी कंस्ट्रक्शन के काम का आगाज़ हो गया है, जो फोर कनाल का विला बन रहा है। और अगर हम बात करें capital smart city sector F की, तो इसकी कंपैरिजन मैं आगे वीडियो में ऐड करता हूँ कि दोनों में क्या चेंजेस आए हैं from the last six to eight months. लेकिन ओवरऑल सेक्टर एफ से अगर देखें, इस वक्त आपको सेक्टर एफ की एक स्ट्रीट नज़र आ रही है। इस स्ट्रीट पे लेट से आप ऐड करें थर्टी एट फीट घर बनाने की इजाज़त है हाइट की, तो इस थर्टी एट फीट से अगर लेट से आप पूरे smart city को, अभी ये सबसे एलिवेटेड स्ट्रीट है for the time being, let से इसमें थर्टी एट फीट का घर ऐड हो जाएगा तो वो ब्लॉक जो होगा पूरे smart city का सबसे एलिवेटेड ब्लॉक होगा, सेक्टर होगा, जिससे पूरे smart city का ओवरऑल एरियल व्यू मिल सकेगा। ओवरऑल अगर हम बात करें सेक्टर एफ में डेवलपमेंट के अपडेट की, तो डेवलपमेंट का स्टेटस इस वक्त सेक्टर एफ में ये है। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये तकरीबन मैंने रिकॉर्ड की तकरीबन थ्री वीक्स बैक, लेकिन ये कंपैरिजन जो आप देख रहे हैं इसमें राइट साइड वाली विंडो में जो आपको फुटेज नज़र आ रही है ये ऑलमोस्ट सिक्स मंथ्स पुरानी है, और लेफ्ट साइड वाली जो विंडो है ये तकरीबन ऑलमोस्ट थ्री वीक्स पुरानी है। तो दोनों में अगर कंपेरिजन कर लें तो दोनों में आपको काफ़ी हद तक क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी कि दोनों में क्या चेंजेस आए हैं। इवन जो सेक्टर एफ की सब स्ट्रीट्स होती हैं उन पर भी एक स्ट्रीट पर कारपेटिंग का काम का आगाज़ हो गया है, जहाँ पर जाहिद साहब का अपना घर बन रहा है। ओवरऑल सेक्टर एफ में अगर डेवलपमेंट की सूरत हाल के अलावा अगर देखा जाए कि सेक्टर एफ की क्या ऐसी प्रोमिनेंसी है कि इस सेक्टर एफ को बाकी सेक्टर्स पे फोकियत हासिल है, वो ये रीज़न है कि सेक्टर एफ जो है एक साइड से सराउंडेड बाय सिल रिवर है, एक साइड से सराउंडेड बाय गोल्फ कोर्स है, एक साइड से इसके मेन बुलेवर्ड अटैच है और एक साइड से इसके बाकी लीनियर छोटे प्लॉट्स हैं जिसमें सात मरला, दस मरला कनाल और बाकी प्लॉट्स आते हैं, बारह मरला के प्लॉट्स भी आते हैं। तो सेक्टर एफ से जो गोल्फ कोर्स का व्यू है वो काफ़ी ज़्यादा विजिबल है। ओवरऑल अगर साइडों पे पहाड़ों का व्यू देखें या जिस तरह आपको sector C D A sector E six में या एफ सिक्स में देखते हैं तो आपको मार्गला का व्यू मिलता है। तो जब यहाँ पे मुकम्मल कंस्ट्रक्शन का काम कंप्लीट होगा तो इस सेक्टर से सबसे ज़्यादा अच्छी जो सीनिक व्यू होगा वो इस सेक्टर से होगा। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया मार्गला में ई सिक्स और एफ सिक्स की, जैसे वहाँ से सीनिक व्यू बनता है, सेम उसी तरह इस सेक्टर से भी सीनिक व्यू बनेगा पूरे smart city का, क्योंकि आपको एक तरफ से मार्गला का व्यू मिलता है और एक तरफ से मार्गला नहीं, बेसिकली खैरी मूरत रेंज है, जिस तरह मार्गला से कंपेरिजन मैं कर रहा हूँ, but end of the day एक अच्छा व्यू मिलता है। बैक साइड पे आपको गोल्फ कोर्स का व्यू मिलता है और सिल रिवर के साथ अभी, क्योंकि सिल रिवर के साथ अभी ब्यूटिफिकेशन का काम हो रहा है, उसमें काफ़ी ज़्यादा लैंडस्केप का काम हो रहा है। आने वाले दिनों में जब ये काम मुकम्मल होगा तो जिन रेजिडेंट्स के प्लॉट ऑलरेडी सेक्टर एफ में हैं या बैलेटिंग में सेक्टर एफ में निकलते हैं तो they would be really lucky कि उनको जो सेक्टर एफ में फैसिलिटीज़ मिलेंगी वो बाकी ब्लॉक से उनको फोकियत मिल जाएगी ऑटोमेटिकली, क्योंकि एलिवेशन जो है वो किसी और ब्लॉक के पास इतनी नहीं है। आने वाले दिनों में होपफुली मुझे लगता है कि अगले साल के स्टार्ट में most probably in the March और April next year पूरे जो सेक्टर एफ है इसका पोजेशन हैंड ओवर हो जाएगा। होपफुली अगले साल के स्टार्ट में पोजेशन जब ओवरसीज़ प्राइम का स्टार्ट होगा तो जो पहले दो ब्लॉक्स जिनका सबसे पहले पहले दो सेक्टर्स जिनका सबसे पहले पोजेशन मिलेगा, एक तो होगा सेक्टर जी और दूसरा होगा सेक्टर एच और third sector I I think so कि सेक्टर एफ होगा, क्योंकि इस ब्लॉक में जो डेवलपमेंट है वो इस वक्त, क्योंकि इसकी जो ज़मीन थी काफ़ी ज़्यादा एलिवेटेड थी और उसको जो कटिंग और इसका फिलिंग वाला काम होता है उसमें काफ़ी स्पीड से काम हो रहा है। मैं आपको कंपैरिजन के लिए इसको गूगल और सैटेलाइट पे कंपेयर करता हूँ ताकि जो भी इंडिविजुअल्स ये देख रहे हैं जिन्होंने प्लॉट ऑलरेडी एक्वायर किए हुए हैं capital smart city sector overseas prime sector F में, उनको अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि उनका प्लॉट जो है या उनकी जो इन्वेस्टमेंट है आज की डेट में वो कहाँ स्टैंड करती है। इस वक्त स्क्रीन पे capital smart city overall sector F का मैप देख सकते हैं। अगर इसके हम चार साइड्स की बात करें, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ की, तो सेक्टर एफ में बैक साइड जो है यानी जो नॉर्थ साइड है इनकी वो ओपन है, यानी यहाँ पे ऐसा जो स्पेसिफिकली जो पीछे वाले प्लॉट्स हैं फोर कनाल वाले, उनके लिए सारा एरिया गोल्फ कोर्स ही कंसिडर होगा क्योंकि एरिया ओपन है। सेकंड इज ईस्ट साइड की बात करें तो ईस्ट साइड पे सेक्टर एफ के सेक्टर ई ही बनता है। अगर हम इसकी वेस्ट साइड पे बात करें तो अपार्टमेंट्स बिल्डिंग है, और अगर हम बात करें साउथ साइड पे तो यहाँ पे एच ब्लॉक है जहाँ पे कमर्शियल रेजिडेंशियल वन कनाल के रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं। प्लस ये आपको रेड स्पॉट्स नज़र आ रहे हैं, ये जो रेड बॉक्सेस नज़र आ रहे हैं ये स्कूल के, मस्जिद के और इस तरह के जो प्लॉट्स हैं जो सोसाइटी इट सेल्फ कंस्ट्रक्ट करेगी और बाकी आगे मेंटेन करेगी, ये उनके प्लॉट्स हैं। सेक्टर एफ के साथ ही यहाँ पे एक मिनी कमर्शियल भी अवेलेबल है जहाँ पे चार मरला के कमर्शियल प्लॉट्स हैं और इसके साथ यहाँ पे रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स भी होंगे जो गोल्फ कोर्स फेसिंग होंगे, लेकिन इन्हें अभी लॉन्च नहीं किया गया, फ्यूचर में लॉन्च किया जाएगा। लेट्स से जिसके बाद सेक्टर एफ के हम सैटेलाइट मैप देखते हैं तो ये आज की डेट का, यानी कि अगर हम देखें जुलाई 2021 का अपडेटेड सैटेलाइट इमेजेस हैं जिसमें आपको काफ़ी हद तक एक ब्राउनिंग का काम नज़र आ रहा होगा। अब मैं इसको अगर रिवर्स करूं कि इसमें चेंजेस क्या हैं, मई में ये कुछ मैप इस तरह से दिखाई देता था, जो ब्राउनिंग का काम हुआ है, कुछ स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान भी क्लियर है but not that much clear जिस तरह आज की डेट में है। अगर इसको थोड़ा पीछे रिवर्स करें, अगर हम देखें इसको जनवरी 2021 में, तो ये सेक्टर एफ कुछ यूँ दिखाई देता था। अगर उससे पहले देखें, यानी कि इससे पहले तो एग्जिस्टेंस नहीं थी इसकी, जुलाई 2020 में इस ब्लॉक की कोई एग्जिस्टेंस नहीं थी। यहाँ पे पहले जो पुरानी सोसाइटी थी जिसका नाम था नेशनल गार्डन, उसका आपको ये मेन गेट भी नज़र आ रहा होगा जो प्रीवियस गेट था, और ये सोसाइटी ने एक्वायर भी तब शायद नहीं किया था, लेकिन विद इन नो टाइम अगर आप आज के डेट में इसको आगे की तरफ स्लाइड बार को मूव करूँ तो ये आप देख लें कि कितना जल्दी डिफरेंस आया in less than one year इस सेक्टर एफ ओवरऑल जो ओवरसीज़ प्राइम है and specifically sector G, H और एफ ब्लॉक में जो चेंजेस आए हैं वो आपके सामने हैं। आने वाले दिनों में जब जब इसमें मजीद डेवलपमेंट होगी तो इंशाल्लाह मैं उसकी videos again back to real time footage.
भी अपडेट कर दूंगा।
इस वक्त मैं स्क्रीन पे जो सेक्टर एफ की आज की फुटेज है देख सकते हैं, आज की नहीं बल्कि जो थ्री वीक्स पुरानी फुटेज है वो देख सकते हैं कि करंट स्टेटस क्या है डेवलपमेंट का सेक्टर एफ में, और आने वाले दिनों में जब इसमें मजीद डेवलपमेंट होगी तो मैं आपको इस हवाले से भी अपडेट कर दूँगा। सेक्टर एफ के अलावा इसके साथ एक बहुत जो कॉमन क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो बाकी ब्लॉक्स एंट्रेंस रोड के साथ आते हैं, जी ब्लॉक और एच ब्लॉक और जो बाकी executive block और जो ब्रिज कनेक्टिंग होगा, उस रोड पे कब काम मुकम्मल होगा। उस रोड पे जो तकरीबन सेवेंटी परसेंट जो रोड है, जो एंट्रेंस रोड है वो कंप्लीट हो चुका है। इनफैक्ट उसकी कारपेटिंग भी हो चुकी है, प्लस स्ट्रीट लाइट्स भी लग चुकी हैं, उस पर जो हॉर्टिकल्चर काम होता है वो भी हो चुका है।
नेक्स्ट इसके इस रोड का कनेक्टिविटी विद एग्जीक्यूटिव ब्रिज और वही ब्रिज से आगे ब्रिज को क्रॉस करने के बाद जो रोड आगे कनेक्ट करेगा विद मेन 400 फीट रोड जो गोल्फ कोर्स के साथ से होता हुआ आगे कनेक्ट होगा, उस पर कंस्ट्रक्शन काम भी काफ़ी तेज़ी से जारी है। मैं होपफुली ट्राई करूँगा कि अभी मैं जितनी मैक्सिमम साइट वीडियोज़ हो सके उसको पोस्ट करूँ, ताकि जिन इंडिविजुअल्स ने ऑलरेडी बाय किया हुआ है तो काफ़ी ज़्यादा उनकी एक रिक्वायरमेंट होती है कि साइट पर विजिट करना आज की डेट में लोगों के लिए थोड़ा डिफिकल्ट है, क्योंकि 75 प्लस किलोमीटर का जाना डिस्टेंस बनता है फ्रॉम जीरो पॉइंट आज की डेट में, क्योंकि चक्री रोड से आपको पहले आपको साइट पे जाने के लिए जीरो पॉइंट से चक्री रोड जाना पड़ता है और चक्री रोड से दोबारा फिर आपको smart city आना पड़ता है, तो तकरीबन तीस चालीस या पचास किलोमीटर का डिस्टेंस आपका इजाफी ऐड हो जाता है, जिसकी वजह से साइट के विजिट्स बहुत कम होते हैं। interchange बनने के बाद जाहिर सी बात है ये नंबर काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगा जाना, साइट पर विजिट करना। टिल that time मैं ट्राई करूँगा जितनी साइट की मैक्सिमम वीडियोज़ हो सकें पोस्ट कर सकूँ, ताकि जो भी इंडिविजुअल्स इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं capital smart city में किसी भी सेक्टर में, तो उनको उसकी अपडेट्स मिलती रहें। So well viewers, this was it from today. अगर आपको smart city में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, plus nine two three four five double nine double nine double eight one. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share and channel को सब्सक्राइब करना मत भूलें। rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।